को ऐसे ध्वस्त किया जा रहा है जैसे कोई व्यापारी माफिया हो रखा है। अब ये बताइए, दुकानें जो ध्वस्त कर दी गई उसका आखिर में मुआवजा कौन देगा, उनको स्थापित कौन देगा?
बताइए। सीएम सिटी में होना चाहिए।
आने दीजिए नगर निगम के चुनाव में, मैं बताऊंगा व्यापारियों को कैसे बसाया जाए।
उन कौन करेगा? उनके परिवार की रक्षा कौन करेगा?
बसाते बसाते जिंदगी खत्म हो जा रही है, यहाँ उजाड़ दिया गया। लेकिन मैं विश्वास दिलाता हूँ, जिस दिन नगर निगम कब्जे में होगा, नगर निगम पे जनता का मुझे
जय हिंद। आप देख रहे हैं Abc Hindustan और मैं हूं कुमार बबलू। तो साथियों, अभी देख रहे हैं गोरखपुर में चुनाव का उठापटक चल रहा है और सभी प्रत्याशी यहां पर मैदान में उतर चुके हैं और जो भी पार्टियां हैं अपने-अपने जो चेहरे हैं उनको सामने रख दिया है। और हमारे साथ मौजूद हैं bsp के मेयर पद के प्रत्याशी के रूप में गोरखपुर से इनको नॉमिनेट किया गया है। तो पहले हम इनसे परिचय लेंगे और उसके बाद से बहुत बहुत स्वागत है आपका Abc Hindustan चैनल में।
धन्यवाद, आपने हमारा इंटरव्यू लेने का मन बनाया। मैं आपको हृदय से आपका आभार व्यक्त करता हूँ।
जी जी सर, हमारे जो दर्शक हैं वो जानना चाहते हैं कि bsp इस बार किस मुद्दों को लेकर के चुनाव में उतर रही है।
देखिए, ये नगर निकाय का चुनाव है, मेयर महापौर का चुनाव है और यहाँ की जो मूलभूत समस्याएं हैं उसको जनता फोकस करेगी।
जी।
कहीं न कहीं जनता चाहती है कि हमारी जो भी शहर की समस्याएं हैं वो पहले हमारी निजात मिले उससे। तो ऐसे में गोरखपुर की समस्याएं बहुत रही है। इतने सालों से हम लोग देख रहे हैं, आज भी जल जमाव की समस्या बरसात के दिनों में ख़त्म नहीं हो पाई। छः साल सात साल हो गए बहुमत की सरकार को, लेकिन गोरखपुर में ये समस्या अभी तक ख़त्म नहीं हुई।
तो सर, किस एरिया में आपको जल जमाव का जो आप बता रहे हैं कि जल जमाव लग रहा है और वर्षों की अपेक्षा इस वर्ष काफ़ी देखने को मिल रहा है, तो क्या कहना चाहेंगे इस पर?
देखिए, आप गीता प्रेस रोड चले जाइए, आप गीता प्रेस रोड गोरखपुर का नहीं, उत्तर प्रदेश का, भारतवर्ष का एक ऐसा प्लेस है जिसके लिए हम लोग गौरवान्वित होते हैं। उस रोड पर चले जाइए पानी के दिनों में, अगर मूसलाधार पानी अगर एक भी आ गया तो वहाँ से लेकर के रेती तक पानी घुटने से ज़्यादा रहेगा, मोटरसाइकिल डूब जाती है। उसके बाद इधर आ जाइए, ये एकदम बैंक रोड का मैं एरिया बता रहा हूँ जहाँ चित्रगुप्त मंदिर है, कायस्थ मंदिर है, वहाँ पर अगर मूसलाधार एक भी बारिश हुई तो वहाँ से लेकर के आपको घुटने तक पानी आएगा कि आपकी बाइक नहीं जाएगी। इस इतना ही नहीं, आप राप्ती कॉम्प्लेक्स व्यापारियों का गढ़ है, हब है, वहाँ दुकानें हैं सैकड़ों। आज भी अगर पानी बरसता है तो उसमें पानी चला जाता है। नगर निगम यहाँ तक कि वो पंपिंग सेट लगा करके उसके पानी को निकालता है। तो ऐसे में बताइए, कहीं ना कहीं नुकसान तो हो रहा है गोरखपुर का, लेकिन कहीं कोई ध्यान नहीं जा रहा है इस पर।
कोई ध्यान नहीं जा रहा।
आप कूड़ा घाट की तरफ चले जाइए, आज ये पूर्व की सरकार का दिया हुआ है, आज भी वहाँ पानी लग रहा है। ऐसे में क्या कहा जाए?
कूड़ाघाट में सर किस इलाके में पानी लग जल जमा हो रहा है?
ये आपको आपका जो बना हुआ एम्स मेडिकल एम्स कॉलेज बना हुआ है, वहाँ से अगर आपने आप चले जाइए, पानी एक मूसलाधार होगा, यहाँ से लेके सिंघड़िया वाला रोड आप देख लीजिए, पूरा पानी से भर जाएगा।
सारी समस्याएं पानी की है। इतना ही नहीं, बिजली के वायर, आप गोरखपुर निकलिए, आज भी देखिए चारों तरफ बिजली के तार लटके पड़े हैं, बीच में पोल है। ये क्या है? ये कहीं ना कहीं गोरखपुर में नुकसान करता है। बिजली अभी वो चमक जाए, सारे के सारे तार ब्राश करेंगे। कहीं किसी प्रकार की कोई इस तरह की अभी तक कोई विकास का काम नहीं हुआ है। बिजली और सड़क को लेकर के आपको कहीं भी विकास नहीं है।
क्या लग रहा है जो युवा वर्ग है काफ़ी परेशान है जॉब को लेकर के, तो bsp क्या करने वाली है युवाओं के लिए?
अब देखिए, नगर निकाय में जहाँ तक जॉब की बात है, जहाँ तक नगर निकाय में जितने कर्मचारी हैं, सबसे पहले जो संविदा पे काम करने वाले हैं उनको मैं अस्थायी कर दूंगा। जो सैलरी उनकी आठ हज़ार है, आजकल होता क्या है आठ हज़ार रुपये में? आठ हज़ार में कोई काम होगा? अट्ठाईस हज़ार रुपये की सैलरी मिलेगी उसे, ताकि एक नौजवान भी अगर किसी परिवार में जॉब अगर पा गया तो कम से कम बूढ़े माँ बाप की सेवा कर लेगा, भाई की सेवा कर लेगा। इतना तो कम से कम उसको पारितोषिक मिलना चाहिए। ये नगर निगम के अंतर्गत मेरे दायरे में ये कार्य आएगा, मैं इसको करूँगा। और जॉब जहाँ तक है युवा को, तो ये तो यूनिवर्सल ट्रूथ है कि आज जॉब नहीं है, लेकिन एक जॉब मैं और देने जा रहा हूँ। और उत्तर प्रदेश में सबसे पहला ये होगा गोरखपुर नगर निगम के अंतर्गत अस्सी वार्ड हैं, अस्सी वार्ड में मैं मोहल्ला क्लिनिक खोलने जाऊंगा।
अच्छा।
और अस्सी मोहल्ले क्लिनिक में मैं और हर मोहल्ले में एक मेल एमबीबीएस डॉक्टर होगा, एक फीमेल एमबीबीएस डॉक्टर होगी, उसके साथ नर्सेज होंगी, ताकि उस मोहल्ले में पूरे में कहीं भी रात बिरात किसी महिला को प्रसव हुआ या कोई बच्चे की तबीयत ख़राब हुई, उसको अपनी सारी सुविधाएं, सारा उपचार उस वार्ड में मिल जाए। ये मेरा पहला है जिसमें कि बच्चों को जो एमबीबीएस करके बच्चों को नौकरी नहीं मिल रही है, हम अपने वार्ड के द्वारा उनको नौकरी देंगे।
शिक्षा व्यवस्था को लेकर के माना जाता है कि अभी बहुत ही कमजोर और लचीला हो चुका है शिक्षा व्यवस्था। bsp अगर यहाँ पर आती है तो क्या लग रहा है शिक्षा व्यवस्था को कितनी मजबूती से वो खड़ा कर पाएगी?
देखिए, शिक्षा व्यवस्था से हर गार्जियन परेशान है। हर गार्जियन को आप देख लीजिए, अभी बच्चा दो साल का होता नहीं है, उसको एडमिशन का टेंशन होता है। हर आदमी चाहता है मेरे बच्चे को यहाँ गोरखपुर में अगर एचपी चिल्ड्रंस एकेडमी है या तमाम अच्छे मिशनरी के स्कूल हैं, उसमें मेरा बच्चा पढ़ेगा। क्यों? कहीं ना कहीं सरकार के जितने भी विद्यालय चल रहे हैं, आज सरकार का फंड उन विद्यालयों में जा रहा है, लेकिन कोई पढ़ाना नहीं चाह रहा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं हमारे जो विद्यालय हैं उच्च शिक्षा नहीं दे पा रहे हैं, बच्चों को बढ़िया व्यवस्था नहीं दे रहे हैं। मैं जितने भी नगर निगम के अंतर्गत सरकारी विद्यालय हैं, सबको वही एजुकेशन जो वो लोग एचपी चिल्ड्रंस एकेडमी में खोजते हैं, मिशनरी में खोजते हैं, ऐसी व्यवस्था में जो सर्व शिक्षा अभियान के तहत विद्यालय मेरे नगर निगम में रहेंगे, मैं उनको वो सुविधा दूंगा।
अगर खास तौर पे देखा जाए bsp किन मुद्दों को लेकर के इस बार चुनाव में उतर रही है?
देखिए, मुद्दे तो इस समय नगर निकाय का है, हम कोई लोकसभा की बात करेंगे नहीं, ये हमारी बहन बहन मायावती जी हैं, वो यूनिवर्सल बात करेंगी। लोकसभा की जब आएगा चुनाव उस समय लोकसभा जैसे मुद्दों को देखा जाएगा कि देश में क्या गंभीर समस्याएं हैं, किन मुद्दों पे बात होगी। अभी निकाय के चुनाव पर जो मुझे बहन जी ने जिम्मेदारी दी है, गोरखपुर महापौर की जिम्मेदारी दी है, इस सीट को गोरखपुर की जनता के लिए जीतना बहुत ही ज़रूरी है और जीत करके इससे 2024 का जो बिगुल होगा वो हमारी बहन मायावती जी और आने वाले समय में संदेश देंगी, जो भी देश के लिए बेहतर होगा वो काम करेंगी। अब ये बताइए, गोरखपुर सीएम सिटी है, मैं व्यापारियों के लिए हितों की बात करता हूँ और यहाँ पर देखिए दिन में दिनों दिन पांच पांच बुलडोजर से दुकानों को ऐसे ध्वस्त किया जा रहा है जैसे कोई व्यापारी माफिया हो रखा है। अब ये बताइए, सीएम सिटी में होना चाहिए? वो अगर जगह किसी की है, नगर निगम की है, नगर निगम के अंदर अगर ऐसा हो रहा है तो ये तो घोर निंदनीय है। हमने असुरन चौराहे पे जाकर के विरोध किया, आज तक पता नहीं चल पाया कि 80 दुकानें जो ध्वस्त कर दी गई उसका आखिर में मुआवजा कौन देगा, उनको स्थापित कौन देगा, उन कौन करेगा, उनके परिवार की रक्षा कौन करेगा। सारे बेघर होकर के घूम रहे हैं। आने दीजिए नगर निगम के चुनाव में, मैं बताऊंगा व्यापारियों को कैसे बसाया जाता है। बसाते बसाते जिंदगी खत्म हो जा रही है, यहाँ उजाड़ दिया गया। लेकिन मैं विश्वास दिलाता हूँ, जिस दिन नगर निगम कब्जे में होगा, नगर निगम पे जनता का मुझे आशीर्वाद मिलेगा, एक भी व्यापारी की दुकानों को बिना किसी व्यापारी के समझौते के, व्यापारी नेताओं के बैठा करके उनसे बिना बातचीत के उसका हल, कोई भी उसके साथ अत्याचार नहीं किया जाएगा।
सरकार तो कह रही है कि ये प्रशासन की ज़मीन थी सर, जिस वजह से उसको हटाया गया है।
प्रशासन की ज़मीन जनता को स्थापित करने के लिए बनाया गया है, किसी के घर को ख़त्म करने के लिए नहीं है। हर जगह नियम बने हुए हैं, बिना किसी, आज मुआवजा भी मिलता है, किसानों की ज़मीन भी लेते हैं, चार गुना मुआवजा देती है सरकार। आज किसी के बसे बसाए अस्सी बरस का रोजगार, पचास बरस से उसने पूरी तीन पीढ़ी अपने दुकान को जमाने में लगा दिया। जब तक वहाँ कुछ नहीं था तो व्यापारी ने अपना व्यापार चढ़ाया। आज अब बिना किसी नोटिस के, बिना किसी संवैधानिक नोटिस के उसको हटा देंगे, वही बुलडोजर से। ये तो घोर निंदनीय है। ये तो मेरे नगर निगम के स्थापना काल में तो बिल्कुल नहीं बर्दाश्त करूंगा।
तो आप क्या करेंगे अगर आ जाते हैं सत्ता में, तो क्या करेंगे?
बिल्कुल दुकानें एक भी नहीं टूटेगी। हमको अगर बिल्कुल दूंगा, बिल, बिल्कुल करूंगा।
जो दुकानें टूट गई हैं उनको क्या मुआवजा दिलवाने का काम करेंगे सरकार से?
उधर की जितनी भी अगर दुकानें टूटी है, शासन प्रशासन के पास उसका रिकॉर्ड होना चाहिए।
तो को लेकर के जितने भी मेयर हैं वो अपना अपना स्टेटमेंट दे रहे हैं। इसी स्टेटमेंट को आगे बढ़ाते हुए bsp के नेता भी तमाम अपनी जो मुद्दे हैं उसको लेकर के समाज में उतर रहे हैं। तो हम कहना चाहेंगे कि जो भी ये वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे। देश दुनिया की छोटी बड़ी खबरों को पाने के लिए हमारे Abc Hindustan न्यूज़ से जुड़े रहेंगे और हमारे कैमरामैन सहयोगी शिवम पाटर के साथ मैं कुमार बबलू और आप देख रहे हैं Abc Hindustan.